Welcome back everyone. तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं आज के हमारे पहले मैच के बारे में, जो कि होगा पर्थ स्कॉचर्स वर्सेस ब्रिस्बेन के बीच। और ये जो मैच होगा ये चैलेंजर मैच है। जो भी टीम मैच को जीतेगी वो डायरेक्टली चली जाएगी फाइनल के अंदर, और फाइनल उनका होगा एडिलेड स्ट्राइकर्स से। तो ऑब्वियस सी बात है, आपको समझ में आ गया होगा कि ये कितना बड़ा और कितना इंपॉर्टेंट मैच रहने वाला है टीमों के लिए। और मैं आपको ये और बता देता हूँ, ये एक ऐसा मैच है जिसके अंदर जब आप टीम बनाने जाओगे ना, तो मैं आपको सबसे कॉमन चीज़ बता रहा हूँ, सबसे कॉमन चीज़ है ये, मैक्सिमम लोगों की ये टीम रहने वाली है। कुछ लोगों के कैप्टन वाइस कैप्टन में थोड़ा उलटफेर होगा, जैसे फॉर एग्जांपल के लिए कुछ लोग कैप्टनसी देंगे सोफी डिवाइन को, है ना, कुछ लोग कैप्टनसी देंगे अमेलिया केर को, और मोस्ट ऑफ the users की ये दोनों कैप्टन और वाइस कैप्टन ही रहने वाली है। अब बस हमें ये देखना है कि क्या हमें इसी टीम के साथ जाना है या हमें कंडीशन वाइज टीम के अंदर प्लेयरों का आ, मतलब उलटफेर करना है। और ऑब्वियस सी बात है, एक दो प्लेयर ही डिसाइड कराएंगे इस मैच में आप विन करोगे या आपका प्रॉफिट नहीं होगा, या मैं ये भी कह सकता हूँ आपका लॉस होगा। क्योंकि इसमें देखिए कोई ऐसा थोड़ी है कि नई टीमों का मैच है, ये पूरी ऑलरेडी दोनों टीमें आपस में भी मैच खेल चुकी है, जिसमें दोनों एक एक जीती है। इस वुमेन्स BBL के अंदर दोनों टीमों ने आखिरी मैच जो खेला था उसमें पर्थ जीती थी, और उससे पिछला जो मैच खेला था दोनों के बीच उसमें ब्रिस्बेन जीती थी। तो अभी तक 50-50 आंकड़ा रहा है 2023 के अंदर। तो तो मैच जो होगा ना ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और स्मॉल लीग जो खेलते उनके लिए बस आपको कंडीशन वाइज दो प्लेयर पिक करने हैं, और वो अभी आपको मैं वीडियो में बताऊंगा। अभी अगर वो प्लेयर चलते हैं तो आपको हराने वाला कोई नहीं है, और अगर नहीं चलते हैं तो फिर वही वही बात है, अगर हराने वाला कोई नहीं है तो जिताने वाला भी कोई नहीं। बाकी ऐसा होता नहीं है, most of the time condition wise अगर आप प्लेयरों को पिक करोगे आप विन करोगे। जैसे कल सेमी जॉनसन बताया था ना कि टीम पहले बॉलिंग करेगी, ड्रॉप गलती से भी मत करना, dream team में आई है वो। तो ऐसे ही मैं आपको बताऊंगा, और ज़्यादा लंबी ये वीडियो भी नहीं होगी। और इवन एक और चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, इस वीडियो पे जिस बंदे ने पहला, ठीक है, दूसरा, तीसरा लाइक और कमेंट किया है ना, वो फ्री में गिव अवे विन कर चुके हैं। अब आप बोलोगे कि भाई गिव अवे क्या है। सबसे पहले तो जो पहले की गिव अवे विनर्स है ना, जाके अपना वैलेट चेक कर लेना, आपको प्राइज मिल गया होगा। अगर फिर भी मान लो नहीं मिला है, वैसे तो मिल गया होगा, ठीक है, कंफर्म। और ये ज़रूरी थोड़ी है कि मैं आपको प्रूफ दूं, मोस्ट ऑफ द लोगों को पता होगा जो मुझे सही तरीके से फॉलो करते हैं, गिव अवे मेरा जो भी होता है वो जेन्युइन ही होता है, ठीक है। तो इस बन, इस वीडियो में जिस बंदे ने पहला, दूसरा और तीसरा लाइक और कमेंट किया वो फ्री में गिव अवे विन कर गया। अब आप बोलोगे कि भाई गिव अवे में विन क्या किया, तो वो मैं आपको अपने अकॉर्डिंग देने वाला हूँ, ठीक है। प्लस में एक और बंदा, एक और बंदा फ्री में गिव अवे विन करने वाला, एक नहीं दो ले लो, ठीक है, ताकि पांच लोग हो जाएंगे। तो मैं जो है ना दो लोगों को और सेलेक्ट करूंगा। आपको करना है क्या मैं बता देता हूँ।
अगर आपने इस वीडियो पे, क्योंकि वीडियो तो आप देख ही रहे हो, आपको एक कमेंट करना है, ठीक है। मैं दो लोगों को सेलेक्ट करूंगा और उनको फ्री प्राइज दूंगा, और उन दो लोगों में आपका कमेंट आएगा तो आपको वो प्राइज मिल जाएगा। तो कमेंट जरूर करना, अगर आप वीडियो देख रहे हो तो कम से कम कमेंट तो करना ही करना। क्या पता अगर आपका लक सही हो तो फ्री का प्राइज आपको मिल जाए। बाकी गिव अवे से हटके आप वीडियो पे जरूर फोकस करना, क्योंकि इस मैच में हमें विन करना बहुत जरूरी है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। बाकी इतना जरूर बोलना चाहूंगा, गिव अवे केवल उनके लिए है जो चैनल के सब्सक्राइबर्स है, अगर आपने नहीं किया तो कर लेना, ठीक है। देखिए ये मैच जो होगा ना, ये स्टार्ट होगा इंडियन टाइम के अकॉर्डिंग दो बज के दस मिनट पे। वाका ग्राउंड पर्थ के अंदर ये मैच होगा, जहां पे पिछला मैच ब्रिस्बेन और सिडनी थंडर्स का हुआ था। और पिछला मैच ही नहीं, उससे पिछला मैच भी जो हुआ था ना, मैं आपको चलो आगे वेन्यू का डायरेक्टली दिखा देता हूँ। चलिए वेन्यू वगैरह और सारी चीज़ें बताने से पहले एक बहुत बड़ा पॉइंट बताऊंगा, और वो ये, इस मैच की फाइनल जो टीम होगी, देखिए वीडियो में भी मैं आपको एक टीम दूंगा, लेकिन फाइनल टीम डिसाइड करती है टॉस के अकॉर्डिंग। टॉस के अकॉर्डिंग जो बंदा टीम बनाएगा वो most of the time win करेगा। तो मेरी जो फाइनल टीम होगी ना, वो आपको टेलीग्राम पे मिलेगी, जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिया है और कमेंट बॉक्स में भी दिया हुआ है। अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है ना, तो फटाफट आपको टेलीग्राम ज्वाइन करना है। देखिए बहुत सारे रीज़न है। सबसे पहले तो टीम है, सबसे बड़ा रीज़न है टीम, ठीक है। और उसके अलावा कोई भी अपडेट होता है, मान लो कोई प्लेयर्स बैटिंग ऑर्डर में चेंजेस होते हैं, जैसे मैंने आपको बोला था ना ब्रिस्बेन में बैटिंग ऑर्डर में चेंज होंगे, मैगनिन दुप्रीज सेकंड डाउन आई, अमेलिया केर वन डाउन, लेकिन उससे पिछले वाले मैचेस में वो अलग पोजीशन पे थी। तो ऐसे ही जो भी चेंजेस होते हैं वो भी टेलीग्राम पे ही मिलेंगे। अब देखिए पर्थ के ये वाका ग्राउंड पे जो मैच होगा ना, यहाँ पे ये दो मैच देखिए, ठीक है। पिछले दो मैच में आप देखोगे ना तो बैटिंग करने वाली टीम मैच जीती है और बहुत अच्छे तरीके से जीती है। ऐसा भी नहीं है कि बहुत आ, आ, करीब आके जीती हो, बहुत शानदार तरीके से दोनों मैच बैटिंग करने वाली जीती है। तो टॉस जीत के जिसने पहले बैटिंग कर ली, हाई पॉसिबिलिटी है वो इस मैच को विन करेगी। और क्योंकि दोनों टीमें स्ट्रोंग है, पर्थ भी अच्छी है और जो ब्रिस्बेन है वो भी अच्छी है। ऐसा आप नहीं कह सकते हो कि ब्रिस्बेन के फेवर में टीम बनाओ, ना ही आप ये कह सकते हो कि पर्थ के फेवर में बनाओ। दोनों टीमों की विनिंग परसेंटेज 50-50 है। लेकिन जो टीम पहले बॉलिंग करेगी ना, उस बैटिंग करेगी सॉरी, उसके विनिंग के चांसेस 65 हो जाएंगे, आप चाहे वो कोई सी भी हो। और मैं तो आपको यही सजेस्ट करूंगा, जो बैटिंग कर रही है उनके बॉलर को आप मस्ट नीडेड लेना, क्योंकि इस मैच में भी सेम हाल हुआ था, पर्थ की टीम हारी थी और बड़े गंदे तरीके से हारी थी। इस मैच में भी यही हुआ, सिडनी थंडर्स पहले तो लगा वो जब तक चमारी अट्टापट्टू खेल रही वो तब तक चल रहा है, फिर बाद में इतना गंदा विकेट हुआ कि सब के सब बराबर लाइन में विकेट के देखे गए। सेम हाल इस मैच में हुआ था। तो बैटिंग करने वाली टीम चाहे कोई सी भी हो, चाहे पर्थ ये पर्थ स्कॉचर्स हो या ब्रिस्बेन हीट हो, उनके विनिंग के चांस ऑटोमेटिकली बढ़ जाएंगे, ठीक है। आखिरी मैच में पंद्रह विकेट गए थे, जिसमें दस लिए थे पेसर्स ने, पांच स्पिनर्स ने। स्पिनर्स तो देखिए आपको मैं नॉर्मली वैसे बता देता हूँ, स्पिनर केवल और केवल आपके लिए सेकंड इनिंग में इंपॉर्टेंट होंगे। जैसे अभी कल वाले मैच का देख लो, अमेलिया केर ने विकेट निकाले, जोनासन ने विकेट निकाले, है ना, और पेसर्स ने दोनों इनिंग में निकाले। जैसे आ, आ, सिपेल देखो सेकंड इनिंग में भी लिया, और अगर आप देखोगे फर्स्ट इनिंग में हाना डार्लिंगटन, है ना, तो मतलब विकेट्स के मामले में दोनों बराबर रहते हैं, लेकिन पेसर्स आपके लिए फर्स्ट और सेकंड दोनों इनिंग में इंपॉर्टेंट होंगे, स्पिनर आपके लिए सेकंड इनिंग में ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि फर्स्ट में नहीं होंगे, लेकिन सेकंड इनिंग में ज़्यादा होंगे, ठीक है। उसके अलावा टोटल टोटल मैचेस को तो काउंट करने की ज़रूरत भी नहीं है, और रीज़न आपको पता ही होगा कि टीमें जो है ना अभी ऐसी कंडीशन पे कि जीतेगी तो फाइनल और हारेगी तो बाहर, तो ये चीज़ तो आप भूल ही जाओ कि किसके कितने मैच हुए हैं ये सब। देखिए प्लेइंग इलेवन की अगर मैं बात करता हूँ ना, अब बैटिंग ऑर्डर में चेंज हो सकते हैं, हो सकते हैं, होंगे ये नहीं कह रहा हूँ। और वो क्या कि यहाँ पे अगर लॉरेन विनफील्ड नहीं खेलती है तो डिवाइन ओपन करेगी, लेकिन वॉरेन विनफील्ड खेलेगी mostly. Beth Mooney, Lauren Winfield open, Nat Sciver one down, फिर Nat Sophie Devine, Maddie Drake, Piparo, Edgar, Alana King, Pashel, Ainsworth और लिली मिल्स। ये एक्सपेक्टेड लाइनअप है। ऐसा हो सकता है कि ये लोग जो है ना पिपारो की जगह पे, क्योंकि जो चोल पिपारो उतनी कुछ खास अच्छी फॉर्म में है नहीं, तो बॉलिंग के लिए, जैसे बॉलिंग में क्योंकि विकेट बैट्समैन से कहीं ज़्यादा बॉलर के लिए अच्छा है, है ना, तो यहाँ पे पी क्लेरी भी इस मैच में आ सकती है। बाकी देखते हैं लाइनअप। अभी फिलहाल ये जो आप स्क्रीन पे देख रहे हो ये आखिरी मैच के बेस पे। और अगर मैं इनके मेन मेन प्लेयर्स की बात करता हूँ जो स्मॉल लीग में मस्ट नीडेड होंगे, जो आपको लेने ही लेने, उनमें देखिए Beth Mooney, Nat Sciver, Sophie Devine और उसके अलावा एडगर को आप लेना जब टीम पहले बॉल, दोनों कंडीशन में ले सकते हो क्योंकि इसकी फॉर्म अच्छी है। अलाना किंग, ये पांच प्लेयर जो भी आप स्क्रीन पे देख रहे हो ना, ये पांचों को लेना है। छठा ऑप्शन रहेगा एंसवर्थ, ये केवल आपको पिक करनी है जब इसकी टीम पहले बॉलिंग करे, ध्यान रख के चलना, जब इसकी टीम पहले बॉलिंग करे तब ज़्यादा बेहतर होगी, उसका रीज़न डेथ ओवर्स में आना, ठीक है। बाकी बैटिंग करेगी तो भी इंपॉर्टेंट तो होगी, लेकिन फर्स्ट इनिंग में ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी। जैसे हन्ना डार्लिंगटन वगैरह ने काम किया था ना, डेथ में आके तीन विकेट लिए, वैसे ये काम करेगी क्योंकि प्योर डेथ बॉलर है ये। उसके अलावा ये बेंच के प्लेयर है अलाना किंग, सोफी डिवाइन और पशेल पावर प्ले में आएंगी। एंसवर्थ, किंग और डिवाइन डेथ ओवर्स में बॉलिंग के लिए आने वाली है। यहाँ हम देखते हैं प्लेयरों का रिकॉर्ड इस वेन्यू पे। लॉरेन विनफील्ड के चार मैच है जिसमें तीन में फुल्ली फ्लॉप है और एक में अच्छा स्कोर है। बैट मुनी जो ऑब्वियसली बात है, रेड माइन और बैट मुनी में बैट मुनी ही बेहतर होगी और बड़े मैच की बड़ी प्लेयर है बैट मुनी, आपको पिक करनी ही करनी है। नेट सीवर ब्रंट, अब देखिए सीवर ब्रंट को अगर आप नहीं ले रहे हो ना, ये आपकी सबसे बड़ी बेवकूफ़ी होगी, क्योंकि नेट सीवर ब्रंट चैंपियन है भाई, ये जो ऐसे मैचेस होते हैं ना जहाँ पे टीम को मस्ट नीडेड विन होती है, वहाँ पे ये प्लेयर बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो मैं आपको ये भी कह सकता हूँ, इवन डिवाइन को कैप्टन बना रहे हो ना, उससे बेहतर होगा मिनी जीएल्स वगैरह में सीवर ब्रंट के साथ जाना। बहुत शानदार प्लेयर है और वेन्यू पे भी काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है। डिवाइन ऑब्वियसली बात है सबकी कैप्टन होगी, ड्रॉप भी नहीं करना है और ग्रैंड लीग में भी सब में लेना है क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों देगी। ड्रैग को ट्राई करना जहां तीन बैट्समैन मिनिमम चाहिए हो। पिपारो उतनी कुछ खास है नहीं, जीएल वगैरह में ट्राई कर सकते हो। एडगर दोनों कंडीशन में अभी क्योंकि फॉर्म अच्छी है, चाहे बैटिंग आए तो भी लेना है और बॉलिंग आए तो भी। बॉलिंग आए तब तो मस्ट नीडेड हो जाती है, ये एंसवर्थ के साथ ये डेथ में आएगी। उसके बाद एडगर के बाद अलाना किंग और पशेल है। अलाना किंग की बात आती है तो काफ़ी अच्छी प्लेयर है, पिछले दो मैच में ये फ्लॉप रही है बॉलिंग से, बाकी उससे पिछले कुछ मैचेस में बहुत अच्छा इनका परफॉर्मेंस है। उसके बाद पशेल है, पशेल का भी रिकॉर्ड उतना कुछ खास है नहीं। एंसवर्थ की बात आती है, पिछले चार मैच में तीन मैच में विकेट है। और लिली मिल्स, लिली मिल्स की अगर मैं बात करता हूँ तो ठीक ठाक प्लेयर है। स्मॉल लीग में अगर आप पर्थ के फेवर में वन साइडेड टीम बना रहे हो तब ये इंपॉर्टेंट होगी, वरना बेटर ये होगा कि क्योंकि ग्यारह ही प्लेयर ले सकते हो ना टीम में, उस केस में क्योंकि सामने वाली ब्रिस्बेन की टीम भी बहुत अच्छी है। यहाँ पे आप देखोगे तो भाई Hancock, Sippel, Jonassen, Amelia Kerr, चार तो मैंने मस्ट नीडेड प्लेयर बता दिया, फिर और भी है रेडमाइने वगैरह को हटा, हटा भी दोगे ना तब भी अच्छे खासे प्लेयर है, हैरिस जैसी प्लेयर। ये बेंच के तीन प्लेयर है, ठीक है। नाउ गाइस स्कोर कार्ड की तरफ चलते हैं तो नेट सीवर ब्रंट पिछले मैच में सबसे ज़्यादा स्कोर किया था और उसके बाद डिवाइन ने बॉलिंग में डिवाइन ने तीन विकेट, सीवर ब्रंट ने एक विकेट, अलाना किंग ने एक विकेट, बाकी सब विकेट लेस थे, ठीक है। इस मैच में जो पर्थ और ब्रिस्बेन का हुआ था, इसमें डिवाइन ने इस मैच में ये दोनों टीमों के बीच मैच हुआ था, ठीक है, जिसके अंदर ये टीम जीती थी पर्थ की टीम। इसमें हाईएस्ट स्कोरर थी डिवाइन और बॉलिंग अटैक में तीन विकेट क्लेरी ने लिए, दो अलाना किंग, एक एडगर, मतलब सबको विकेट मिले थे। ये आपके स्क्रीन के सामने पिछला जो मैच था ना इन दोनों टीमों के बीच हुआ था उसका परफॉर्मेंस है ये, ठीक है। उसके बाद ये एक और मैच हुआ था जिसमें ये टीम हारी थी और ब्रिस्बेन जीती थी। तो इस मैच में बेथ मूनी हाईएस्ट स्कोरर थी और बॉलिंग अटैक में आप देखोगे तीन एडगर ने लिए, एंसवर्थ ने दो लिए। एंसवर्थ इंपॉर्टेंट है दोनों कंडी, मतलब स्पेशली फर्स्ट इनिंग में जब बॉलिंग आएगी ना तब और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक मिल्स ने और एक डिवाइन ने। सेकंड टीम की बात आती है, जॉर्जिया रेडमाइन ने और हैरिस ओपन करेंगे, फिर Amelia Kerr, Mignon du Preez, Laura Harris, Charlie Knott, Jess Jonassen, Bess Heath, Georgia Voll, Nicola Hancock और वहीं पे कॉटनी सिपेल। काफ़ी अच्छी टीम है। यहाँ पे भी मस्ट नीडेड प्लेयर्स की अगर मैं बात करता हूँ तो उनमें अमेलिया केर, ग्रास हैरिस दो और उसके अलावा जोनासन तीन, ये तीन तो कंफर्म पिक करनी है। ये हैंकॉक और Courtney Sippel according to condition, जैसे कि टीम पहले बॉलिंग करती है ना तब तो मस्ट नीडेड होगी क्योंकि दोनों डेथ में आएंगी, और अगर पहले बैटिंग करती है होगी तब भी इंपॉर्टेंट, लेकिन वो तब होगी जब आप फेवर में टीम बना रहे हो। जैसे अगर ब्रिस्बेन के फेवर में टीम बना रहे हो तब फिर वो और इंपॉर्टेंट रहने वाली है, ठीक है। बाकी उसके अलावा ये बेंच के प्लेयर है। पावर प्ले में नोट हैंकॉक आएंगी, डेथ में जोनासन सिपेल और अमेलिया केर और साथ में हैंकॉक भी आएगी, ठीक है।
यहाँ हम देखते हैं प्लेयरों का रिकॉर्ड इस वेन्यू पे। देखिए मैंने जो पिछला मैच खेला गया था ना वो मैच को इंक्लूड किया नहीं है रेडमाइन ने, मतलब वो मैच इंक्लूड है, ठीक है। रेडमाइन ने और हैरिस ओपन करेंगी, 45 हैरिस ने किया, 18 जो है रेडमाइन ने, बेस है दो, फिर अमेलिया केर 48 और एक विकेट भी लिया था। मिगनून दुप्रीज 10 रन पे आउट हो गई थी। नॉट ने बॉलिंग भी की, बैटिंग भी, और नॉट ने बॉलिंग बहुत अच्छी की थी। जॉर्जिया वॉल भी बॉलिंग कर रही थी। हैंकॉक ने दो विकेट लिए। लॉरा हैरिस जो है जल्दी आउट हो गई थी बारह रन पे ही। सिपेल ने तीन विकेट लिए जो आखिरी मैच था उसके अंदर, और जोनासन ने एक विकेट और नौ रन बैटिंग से, और जोनासन का रिकॉर्ड भी ठीक ठाक रिकॉर्ड है और अच्छी प्लेयर है, उसमें कोई डाउट भी नहीं है। बेंच के प्लेयरों में एक प्लेयर मैच खेले मिकायला हेंकली, बाकी सबका पहला मैच होगा। आखिरी मैच जो इनका था वो सिडनी थंडर से था, जिसमें हाईएस्ट स्कोरर अमेलिया केर थी और बॉलिंग अटैक में हाईएस्ट विकेट्स निकाले सिपेल ने और हैंकॉक ने, जोनासन और अमेलिया केर ने एक एक विकेट निकाले। बाकी हैरिस और वॉल को कोई विकेट मिला नहीं और ना ही नॉट को। इस वाले मैच में जो ये टीम हारी थी ना पर्थ से, हाईएस्ट स्कोरर थी जॉर्जिया रेडमाइन ने, और बॉलिंग अटैक की अगर मैं बात करता हूँ तो बॉलिंग में केवल एक विकेट गया और वो लिया था निकोला हैंकॉक ने। इस मैच की मैं बात करता हूँ जो ये मैच जीती थी उसमें ग्रास हैरिस ने हाईएस्ट स्कोर किया था और टूर्नामेंट का सबसे ज़्यादा स्कोर यही था, और इसी टीम के अगेंस्ट और इसी मैच में, मतलब इस टीम के अगेंस्ट ही था, ठीक है। 136 हाईएस्ट स्कोर था और बॉलिंग में सिपेल ने चार विकेट लिए और जोनासन ने दो विकेट लिए और वोल ने एक और हैरिस ने भी एक विकेट लिया था। ये बॉलिंग अटैक का परफॉर्मेंस है जो दोनों टीमें हेड टू हेड खेली थी, ठीक है। नाउ गाइस अब हम चलते हैं टेलीग्राम की तरफ। देखिए आप सभी को मालूम है कि फाइनल जो टीम होगी ना वो टेलीग्राम पे आने वाली है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, आपको मिल जाएगा, कमेंट बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, फटाफट जाओ और टेलीग्राम को ज्वाइन करो। चलिए टीम देखते हैं इस मैच की, स्मॉल लीग की। देखिए लोगों ने ये टीम बना रखी है, अगर आप चाहते हो इस टीम के साथ जाना बिल्कुल जा सकते हो, मेरी तरफ से कोई ऐसा नहीं है कि आप बिल्कुल नहीं जा सकते हो। मेरी टीम में जो चेंजेस होंगे ना वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, और ये बात मैं आपको ये बात भी बता देता हूँ कि ये मैच ऐसा नहीं है कोई ख़राब मैच है, बहुत मतलब अच्छा मैच है और ये टीम भी बहुत अच्छी है, ठीक है। लेकिन ये मैच आपके लिए ड्रीम इलेवन से ज़्यादा है ना अदर ऐप पे अच्छा होगा। उसका रीज़न ये है क्योंकि वहाँ पे आपकी टीम जो होगी वो बहुत बेहतर बनेगी। अब यहाँ पे देखिए, अब मैं फॉर एग्जांपल के लिए जैसे मान लो कि मैं अभी मान लो कि एंसवर्थ की टीम पहले बॉलिंग करती है, अब मैं हैंकॉक को हटा दूंगा और सिपेल को भी हटा दूंगा, मान लो एक बार के लिए, ठीक है। लेकिन अभी आपने एक चीज़ नोटिस की होगी कि टीम मैच वो जीत रही है जिसने पहले बैटिंग सेलेक्ट की है। अब मैं तो ले रहा हूँ इन दोनों डेथ बॉलर्स को, इसको तो स्पेशली मैं इसलिए ले रहा हूँ ना डेथ में आएगी ये, लेकिन मैच कौन सी टीम जीत रही है जो पहले बैटिंग कर रही है। अब बैटिंग करेगी वो तभी तो जीतेगी जब सामने वाली टीम ऑल आउट होगी या उनसे रन नहीं बनेंगे या इनके बॉलर विकेट लेंगे। तो अब यहाँ पे मैच पूरा कॉमन हो जाएगा, यानी कि ड्रीम इलेवन पे ये पूरा कॉमन मैच है। और सिंपली मैं बोलूँ ना, ड्रीम इलेवन पे ये पूरा कैप्टन वाइस कैप्टन का गेम रहने वाला है, प्योर कैप्टन वाइस कैप्टन का। एक बार के लिए सिपेल को लोग हटा के और लॉरेन विनफील्ड के साथ जा सकते हैं अगर विलफील्ड की टीम पहले बैटिंग करती है तो, ये मैक्सिमम लोग कर सकते हैं, ठीक है।
और है भी है, अच्छा कॉल भी इसमें कोई डाउट नहीं है। अब कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात आती है, लोगों ने कैप्टन सोफी डिवाइन को कर रखा है। डिवाइन बहुत अच्छी प्लेयर है, इसमें कोई डाउट नहीं है, आप चाहो तो इनको कर सकते हो। मेरी कैप्टन अमेलिया केर होंगी क्योंकि ये विकेट स्पिनर्स के लिए काफ़ी अच्छा है और बॉलिंग अटैक की, आ, की और उसके अलावा डिवाइन ऑप्शन है कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए। बाकी मेरी नेट सीवर ब्रंट रहने वाली। ये मेरी टीम है, बहुत रिस्की मैच है ये ड्रीम इलेवन पे। और अदर ऐप की अगर मैं बात करता हूँ जैसे लीग इलेवन, तो सिंपल सा गेम है, आपको आना है, ठीक है, एडगर को हटाओ, जहाँ सेवन फोर का कॉम्बिनेशन बनता है वहाँ की बात कर रहा हूँ, और मिगनून दुप्रीज को ले लो और सेम टीम हो जाएगी। यहाँ पे ये भी लग रहा है कि हाँ भाई कोई मैच खेल रहे हैं, बट वहाँ पे थोड़ा मतलब लगभग कॉमन गेम जो होता है ना वो वाला मैच होगा। तो मैं सजेस्ट करूँगा आज काफ़ी सारे मैचेस है अबू धाबी वगैरह के, है ना, तो ट्राई करना इस मैच में आपका कम इन्वेस्टमेंट हो, मेरा खुद का कम इन्वेस्टमेंट होगा इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ। और पूरा गेम कैप्टन वाइस कैप्टन पे, मैंने कैप्टन भी इवन देखोगे ना तो थोड़ा रिस्क लिया है कैप्टन वाइस कैप्टन पे। मेरा कैप्टन तो सही है, वीसी पे रिस्क है, आप चाहो तो डिवाइन को कर सकते हो, लेकिन ब्रंट भी बॉलिंग करेगी, बॉलिंग दोनों करेगी और ब्रंट ज़्यादा बेहतर है डिवाइन से। बाकी देखिए ये लक फैक्टर वाला कॉल है, आप इवन इनको कैप्टन इनको वीसी कर सकते हो। अदर ऑप्शन में जोनासन और हैरिस है, हैरिस ने इवन इस टीम के अगेंस्ट ऑलरेडी 132 रन का स्कोर किया है, तो ये थोड़ा रिस्की मैच है, ट्राई करना इस मैच में इन्वेस्टमेंट कम हो, ठीक है। ये सेवन फोर कॉम्बिनेशन में जो खेलते हैं उनके लिए टीम है। मिगनिन दुप्रीज को ड्रॉप कर देना, एमी एडगर को ले लेना जो ड्रीम इलेवन पे खेलते हैं, ठीक है। तो यही था इस वीडियो में। थैंक यू दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।